निखत ने दूसरी बार World Championship का खिताब जीता है पिछली साल से वो लगाता सुपर फॉर्म में है और बड़ी बात है कि इस बार Olympics वेट कटेगरी में जीता है बिल्कुल सर मैंने जैसे आपको कहा था कि तैयारी Olympics की है जो मेरा ultimate dream है Olympics में गोल मेडल जीतना उसी रास्ते पर हूँ मैं और I believe this is just a start आगे और भी challenges आएंगे रास्ते में बट मैं उन सब के लिए ready हूँ और जादा महनत करूँगी यहां से इस competition में मैंने जो भी mistakes किये है उन ओ मैं देखूंगी कैम जब स्टार्ट होगा coaches से बैठके discuss करके फिर उस चीज़ पर हम काम करें अज़े आपका जो weight category चेंज हुआ है इसमें काफी बदलाव करना पड़ा आपको टेक्निक में क्योंकि मैंने आपका सेमी फाइनल देखा तो उल्टिमेट माच था लाइटिनिंग स्पीड से आप यह कर रहें थी साइट से निकल के भी बतुब जितना टेक्निक फुल फ्लेज़ लगा था आपको लगता है बहुत सारे चींज करना पड़ा हां लेका हर बॉक्सर के साथ खेलना में सबके अप कि वह कॉंपिडिशन यह कॉंपिडिशन का सबसे बेस्ट बाउट मेरा सेमी फाइनल बाउट रहा है बिकॉज वह एक्सपिरियंस बॉक्सर भी रहे चुकी है रियो अलम्पिक्स ब्रॉंस मेडलिस्ट है और प्रिवियस वोल्ड चैंपेंशिप 50 kg की सिल्वर मेडलिस्ट ह तो मेरे लिए बहुत बड़ी बात थी कि एक अच्छे बॉक्सर को हरा के फाइनल में पहुंचना इसलिए मैं आपके वोट पे सवाल नहीं पूछ रहा है यह चोट आपको लगती है और लगती रहेगी लेकिन जो टॉर्णमेंट से बाहर की बात जब टॉर्णमेंट शुर कि अब आपने पैरेंट्स को उमरा के लिए भेजू कि रमजान चल रहा है वोली मंथ तो मैं कोशिश करूंगी कि जो मेरे को प्राइज मनी मिल रही है उससे में मेरे पैरेंट्स को उमरा के लिए बेजूंगे यह बड़ी बात है चाइना से जादे हमार पास गोल्ड मेंट आप लोग का सपोर्ट ऐसे बना रहेगा तो हम लोग और महनत करेंगे और ऐसे देश का नाम रोशन करते रहेंगे बस एक सड़ेब्रेस न पयाप हर बार बोलते हैं बिर्यानी खाएंगे वहां खाना यहां खाना है हम लोग भी चाविडराबादी की बात कहीं और नहीं मि